Hello friends, welcome to my channel Dev gk tricks. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान से संबंधित 35 प्रश्नों का टेस्ट सॉल्व करेंगे। बहुत ही अच्छे प्रश्न हैं और ये प्रश्न आपकी एग्जाम में पूछे भी गए हैं और सभी एग्जामों में ये आते भी रहते हैं। और आपको बता दें कि इसके पहले हम लोगों ने कई पार्ट बनाए हैं, जिसमें से 46 पार्ट हमने यूपी स्पेशल के बना रखे हैं और हमने प्लेलिस्ट बना दिया है, तो वहां पर उनको देख सकते हैं। समय का एक कह सकते हैं कि समय बहुत कम है और आपको पढ़ना बहुत ज़्यादा है, तो आप लोग जो हमारे पिछले वीडियो पढ़े हुए हैं तो उनको भी सहारा लेकर आप जल्दी जल्दी से अपना कोर्स कवर कर लीजिए, ठीक है ना। और जितना हमसे हो पा रहा है उतना हम आपके साथ लगे हुए हैं और आपके साथ यहाँ पर वीडियो देते रहेंगे। चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका उनतालीस कह रहा है कि देवबंद आंदोलन यूपी, जिसे उस समय संयुक्त प्रांत के नाम से जानते थे, में किस वर्ष में आरंभ हुआ था? तो देवबंद आंदोलन, आंदोलन जो यूपी में था वो किस वर्ष में आरंभ हुआ था? और यहाँ पर आपके चार ऑप्शन हैं और राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? अठारह सौ छाछठ। अठारह सौ छाछठ में देवबंद आंदोलन आपकी यूपी में चालू हुआ था। नेक्स्ट कह रहा आपसे यहाँ पर कि उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद स्थित है। उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद स्थित है, ये कहाँ पर स्थित है? और ये स्थित है आपके ऑप्शन राइट आपका डी, आपके लखनऊ में है उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद। और अगर बात करें दलहन अनुसंधान, तो दलहन अनुसंधान केंद्र आपका कानपुर में है, ठीक है ना। नेक्स्ट कह रहा आपसे यहाँ पर कि उत्तर प्रदेश में किस स्थल से सोहन संस्कृति अर्थात पाषाण संस्कृति के उपकरण प्राप्त हुए हैं, ठीक है ना। पाषाण का जो पाषाण काल के थे उस समय के उपकरण प्राप्त हुए हैं आपके उत्तर प्रदेश में किस स्थान से? यहाँ पर इकतालीस का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर ए नंबर आपके बेलन घाटी से, ठीक है। बेलन घाटी से आपके पाषाण कालीन जो संस्कृति है उसके उपकरण प्राप्त हुए बेलन घाटी से। नेक्स्ट कह रहा आपसे यहाँ पर लोहदा नाला क्षेत्र में एक पूरा पाषाण कालीन मातृ देवी की प्रतिमा मिली है, यह प्रतिमा निम्न से किससे निर्मित की गई है? और ये निर्मित हुई आपकी जो है वो आपकी थी अस्थि निर्मित। याद रखिएगा लोहदा नाला की बात कह रहा है, ना कि आपकी हड़प्पा सभ्यता की बात कह रहा है, ठीक है ना। ये पूरा पाषाण की बात कह रहा है, ठीक है ना। और पूरा पाषाण काल में जो भी आपकी एक मातृ देवी की मूर्ति थी वो आपकी कैसी बनी थी? यहाँ पर बयालीस का ऑप्शन डी आपकी अस्थियों से निर्मित थी आपकी इस समय, ठीक है ना, पूरा पाषाण काल की। नेक्स्ट कर आपसे उत्तर प्रदेश में मध्य पूरा पाषाण कालीन उपकरण निम्न से किस स्थान से प्राप्त हुए हैं?
तो आपके पूरा पाषाणकालीन जो कि मध्य पूरा पाषाणकालीन का उपकरण पूछा है, कहाँ से हुए हैं? तो ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा। आपके सिंगरौली से भी हुआ है, चकिया से भी हुआ है और आपके बेलन घाटी अर्थात तीनों से ही आपके प्राप्त हुए हैं मध्य पूरा पाषाणकालीन आपके उपकरण। नेक्स्ट कर आपसे यहाँ पर पूरा पाषाण योगीन उत्तर प्रदेश में प्राप्त साक्ष्यों के आधार पर तत्कालीन लोगों को निम्न में किसका ज्ञान था? ठीक है ना? आपके पूरा पाषाणकालीन समय में उत्तर प्रदेश में जो साक्ष्य प्राप्त हुए हैं उनके आधार पर लोगों को किसका ज्ञान था? यहाँ पर चवालीस का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा सी, पशुपालन को उनको ज्ञान था। जो भी इस समय युग के लोग थे उनको पशुपालन का ज्ञान था। नेक्स्ट कर आपसे कि राज्य का कौन सा क्षेत्र मध्य पाषाणकालीन उपकरणों हेतु अत्यंत समृद्ध है? ठीक है ना, ये कौन सा क्षेत्र है आपका? 45 का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा डी, अर्थात विंध्य क्षेत्र और आपका मध्य गंगा वाला क्षेत्र। याद रखिएगा यही ऐसे क्षेत्र हैं जो हमेशा आपके पानी स्थली से गिरे रहते हैं, नदियां वगैरह निकली रहती हैं, इस कारण यही आपके लोग निवास करते हैं नदियों के किनारे। नेक्स्ट कह आपसे उत्तर प्रदेश राज्य के किस क्षेत्र से प्राप्त मध्य पाषाणिक साक्ष्यों में झोपड़ियों के होने के प्रमाण मिलते हैं? मतलब झोपड़ी होने के साक्ष्य मध्य पाषाण काल में कहाँ से मिलते हैं? और ये पाषाण मिलते हैं आपकी इलाहाबाद क्षेत्र से, ठीक है, जो वर्तमान में प्रयागराज आपका हो गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कह आपसे यहाँ पर आपको कथन और निष्कर्ष देना है। कह रहा है उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ मिले में आ, मतलब जिले में, यहाँ पर जिला होना चाहिए, प्रतापगढ़ जिले में स्थित दमदमा नामक स्थान का उत्खनन कार्य उन्नीस सौ बयासी ईस्वी से आपको उन्नीस सौ सत्तासी के बीच किया गया था। और आपका कथन कह रहा है यहाँ पर सेकंड कि दमदमा में मानव समाधान के इकतालीस साक्ष्य प्राप्त हुए। और यहाँ पर क्या सही है क्या गलत है, यहाँ पर आपको इन क्वेश्चन पर अमल करना होगा। तो यहाँ पर राइट आंसर आपके दोनों है, अर्थात यहाँ वाला भी सही है और कथन आपका दोनों सही, अर्थात ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, दोनों ही सही है। नेक्स्ट कह रहा है आपसे उत्तर प्रदेश के निम्न से किस स्थल से नवपाषाणकालीन साक्ष्य प्राप्त हुए? नवपाषाण काल में आ, आ चुके हैं हम लोग, नवपाषाणकालीन साक्ष्य प्राप्त हुए कहाँ से? तो 48 का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर आपका डी हो जाएगा, मतलब कोल्डिहावा से भी प्राप्त हुआ है और आपके महगड़ा से भी प्राप्त हुआ है और पंचोक से, अब ए बी सी आपके तीनों से प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट कह आपसे उत्तर प्रदेश के किस स्थान की खुदाई से धान की खेती के लिए आपके कह सकते हैं प्रमाण मिले धान की खेती की, और धान की खेती के जो आपके प्राण मिले प्रमाण मिले हैं वो मिले हैं कोल्डिहावा, ठीक है, कोल्डिहावा से आपके मिले हैं। ऑप्शन राइट आपका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहे आपसे उत्तर प्रदेश राज्य में लोगों ने किस युग में खाना बदोश व घुमंतु जीवन छोड़कर स्थिर सामाजिक जीवन की शुरुआत की थी?
और ये जो आपका स्थिर जीवन कह सकते हैं, ये आपका जो आया था यूपी में, वो पर्सनल यूपी में आ गया था नौ पाषाण युग में। नौ पाषाण युग में आपके यूपी के जो लोग थे वो अपना खाना बदोश और घुमंतु जीवन छोड़ दिया था और इसके बाद अपना स्थायी जीवन या सामाजिक जीवन की शुरुआत कर दिया था। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि निम्न में से कौन सा कथन आपका सत्य है। यहाँ पर आपसे कह रहा है कौन सा कथन आपका सत्य है, तो चलिए यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं। आपसे कह रहा है यहाँ पर उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले के सराय नाहर नामक स्थल से पंद्रह शवाधान मिले हैं जिसके सिर पश्चिम की ओर थे, जिसके सिर पश्चिम की ओर थे। तो ये क्या बात सही है? बिल्कुल राइट आंसर है। दूसरा कह रहा है उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर, सोनभद्र, इलाहाबाद तथा प्रतापगढ़ जिलों में पाषाणकालीन सभ्यता के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, ये भी बिल्कुल राइट आंसर है। तीसरा दिया है ताम्र पाषाणकालीन संस्कृति के साक्ष्य प्रदेश के मेरठ तथा सहारनपुर जिले से प्राप्त हुए हैं, ये भी क्वेश्चन सही है। और उत्तर प्रदेश के चकिया जो का आपके वाराणसी में पड़ता है, सिंगरौली बेसिन जो कि मिर्जापुर क्षेत्र है, बेलन घाटी आपकी इलाहाबाद से आपके मध्यपुरा पाषाण कालीन अवशेष प्राप्त हुई, ये भी बिल्कुल राइट आंसर है। अर्थात ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, वन टू थ्री फोर आपका हो जाएंगे। समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट कह रहा आपसे उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित, उत्तर प्रदेश राज्य में किस स्थल से, किस स्थल से सैंधव सभ्यता के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? सैंधव सभ्यता के जो साक्ष्य प्राप्त हुए हैं वो उत्तर प्रदेश के आपके किस स्थल से प्राप्त हुए हैं? आपका बावन का ऑप्शन राइट आपका डी, आपकी आलमगीरपुर से भी हुआ है, बड़ा गांव से भी हुआ है, आपके हुलास, ऑप्शन आपका तीनों आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा आपसे उत्तर प्रदेश के किस स्थल से ताम्र पाषाणकालीन संस्कृति के प्रमाण मिले हैं आपके? और ये जो प्रमाण मिले हैं आपके कह सकते हैं कि खैरा डी में मिले हैं, नौहान में मिला है और मगढ़ा में मिला है। ऑप्शन आपका सॉरी यहाँ पर आपका जो मिले हैं वो आपके खैरा डी में मिले हैं और नौहान में, अर्थात ऑप्शन राइट आपका ए और बी ये जगह मिले हैं, ठीक है ना, डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि उत्तर प्रदेश के निम्न से किस स्थल से लौह युगीन सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं? और ये अवशेष जो प्राप्त हुए लौह युगीन की बात कह रहा है, ठीक है ना, और चौवन का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर कौन, डी, अर्थात आपका अहिछत्र और आलमगीर से भी हुआ है और अतरंजी खेड़ा से, यहाँ से कुल्हाड़ी कुल्हाड़ी की मिलने के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं लोहे की। नेक्स्ट कह रहा आपसे यहाँ पर कि उत्तर प्रदेश के कोल्डिहावा तथा महगड़ा जो इलाहाबाद से अनाज रखने वाले बर्तन जो कि घड़े व मटके प्राप्त हुए हैं। और यहाँ पर आपसे कथन सेकंड कह रहा है कि उत्तर प्रदेश के आलमगीर जो मेरठ तथा बड़ा गांव एवं हुलास जो कि सहारनपुर से प्राप्त हुए हैं, ठीक है, क्या ये सही है या गलत है, इसमें हमको देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर ए और बी अर्थात ए और आर दोनों ही सही हैं, ठीक है, ये दोनों ही आपके सही हैं। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए, मतलब आपके भारतीय उपमहाद्वीप में देखा जाए तो प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं कृषि के, ये कहाँ से प्राप्त हुए हैं?
तो छप्पन का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा लहुरा देव से। कहाँ से? लहुरा देव, ऑप्शन राइट आपका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से किस स्थल से हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए हैं? और हड्डी के उपकरण जो प्राप्त हुए हैं कहाँ से हुए हैं? सत्तावन का ऑप्शन राइट आपका डी आपकी सराय नाहर से हुए हैं, ठीक है, सराय नाहर से मिले हड्डी के उपकरण। नेक्स्ट कर आपसे गैरिक मृदभांड पात्र जो कि ओपीसी का नामकरण हुआ था, और ये कहाँ हुआ था आपके नामकरण? नामकरण जो हुआ था आपके हस्तिनापुर में हुआ था, ठीक है, हस्तिनापुर में। नेक्स्ट कर आपसे उपनिषद काल के राजा अश्वपति शासक थे। उपनिषद काल के राजा अश्वपति शासक थे, और ये शासक कहाँ के थे? 59 का ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, के के है, ठीक है, के के देश के आपके थे। नेक्स्ट कर आपसे उत्तर वैदिक काल के कुरु एवं पंचाल राज्य किस वर्तमान क्षेत्र में स्थित थे? मतलब जो उत्तर वैदिक काल के कुरु एवं पंचाल राज्य वर्तमान में कहाँ पर है? तो 60 का ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा, आपके उत्तर प्रदेश में यह पढ़, पढ़ते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट कर आपसे यहाँ पर कह रहा है भारत में उत्तर वैदिक संस्कृति का मुख्य केंद्र निम्न से कौन था? उत्तर वैदिक संस्कृति का मुख्य केंद्र आपका कौन था यहाँ पर? इकसठ का ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, आपके उत्तर प्रदेश से, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे कि उत्तर प्रदेश के प्राचीन जो कुरु राज्य में निम्न में कौन शामिल नहीं है? कुरु राज्य में कौन सा आपका शामिल नहीं है? और यहाँ पर आपका जो बरेली है इसमें से शामिल नहीं है, लेकिन मेरठ, दिल्ली, थानेश्वर आपके कुरुक्षेत्र में आते थे। नेक्स्ट कर आपसे उत्तर प्रदेश में स्थित आपकी ऋग्वैदिक राज्य जो कि पंचाल की राजधानी कहाँ थी? पंचाल की राजधानी कहाँ थी? तिरसठ का ऑप्शन राइट आपका सी आपकी कंपिल थी, ठीक है, कंपिल थी। नेक्स्ट कर आपसे यहाँ पर आपका कथन और आपका दूसरा कथन भी दिया है कि यहाँ पर कह सकते हैं भरद्वाज, याज्ञवल्क्य, वशिष्ठ, विश्वामित्र तथा वाल्मीकि आदि महान ऋषियों की तपस्थली कुरु पंचाल प्रदेश में ही स्थित थी। बिल्कुल राइट आंसर ये भी है आपका। और सेकंड कह रहा है आपसे कि उत्तर वैदिक काल में पाए गए चार प्रकार के मृदभांड अर्थात काला, लाल, काली लेप युक्त चित्र धूसर और आपका लाल मृदभांड में से लाल मृदभांड के अवशेष संपूर्ण उत्तर प्रदेश में प्राप्त हुए हैं। क्या ये बात सही है? तो बिल्कुल ये भी बात सही है। तो अगर दोनों ही बात सही है तो ऑप्शन राइट आपका सी अर्थात ए और आर दोनों ही सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपको दिया गया यहाँ पर जो कि कौन सा कथन आपका सत्य है। यहाँ पर आपसे कथन पूछ रहा है कौन सा आपका सत्य है। तो यहाँ पर आपका जो पहला दे रहा है कह रहा है आपसे उत्तर वैदिक काल के अंत में रामायण एवं महाभारत जैसे महाकाव्यों की रचना हुई थी। बड़ा प्यारा क्वेश्चन आपका है और राइट आंसर ये भी आपका है। सेकंड कह रहा है आपसे रामायण का संबंध, रामायण कथा का संबंध कौशल अर्थात अयोध्या उत्तर प्रदेश के आपके इक्ष्वाकु वंश से संबंधित है, ये भी बिल्कुल बात सही है। तीसरा कह रहा है महाभारत कथा का संबंध हस्तिनापुर उत्तर प्रदेश के कुरु वंश से संबंधित है, ये भी राइट आंसर है। और चौथा कह रहा है महाभारत की रचना वाल्मीकि ने ब्रह्मवर्त अर्थात बिठूर कानपुर में तथा महाभारत की रचना व्यास जी ने की थी। क्या ये बात सही है? तो बिल्कुल ये राइट आंसर है, जो कि चारों ऑप्शन अगर राइट हैं तो ऑप्शन आपका यहाँ पर ए देखने को मिला होगा, एक दो तीन चार। समझ में आ गया? चलिए नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में भारत में छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में भारत में अस्तित्व में रहे 16 महाजनपदों में से कितने उत्तर प्रदेश, अर्थात जो 16 महाजनपद थे, ठीक है, छठी शताब्दी की ईस्वी पूर्व में, तो उसमें से उत्तर प्रदेश में आपके कितने थे? छाछठ में। छाछठ का ऑप्शन आपका डी, आपके उत्तर प्रदेश में आठ थे, ठीक है, आठ जनपद थे। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट कर आपसे कि उत्तर प्रदेश में आठ जनपदों के अलावा कितने गणतंत्रीय, जो गणतंत्रीय राज्य अस्तित्व में थे? तो गणतंत्रीय जो राज्य थे वो थे आपके दो। कौन थे? आपके दो थे। ऑप्शन राइट आपका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा एक ईसा पूर्व छठी शताब्दी के प्रारंभ में भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर राज्य था? तो भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर राज्य था आपका अड़सठ का ऑप्शन राइट आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर? अड़सठ। अड़सठ का ऑप्शन राइट आपका सी, आपका ये काशी था जो कि सर्वाधिक शक्तिशाली नगर था। नेक्स्ट कर आपसे कह रहा है महाभारत के अनुसार, महाभारत के अनुसार उत्तरी पंचाल की राजधानी स्थित थी। महाभारत के अनुसार उत्तरी पंचाल की राजधानी थी और ये राजधानी आपकी कहाँ पर थी? यहाँ पर आपका 69 का ऑप्शन राइट आपका सी, अर्थात अहिछत्र थी, ठीक है, अहिछत्र। थोड़ा इसको हम छोटा कर लेते हैं, ठीक है, चलो यहाँ पर ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। और नेक्स्ट कर आपसे कि छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में मुक्तिमती राजधानी थी। मुक्तिमती राजधानी थी किसकी थी? और आपका सत्तर का ऑप्शन सी आपकी चेद की थी, ठीक है, चेद की थी। और नेक्स्ट कर आपसे यहाँ पर जो कि लास्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन श्रावस्ती का नगर विन्यास किस आकृति का था? और आपको बता दें कि एक दो चैप्टर हैं ही ऐसे जो आपकी स्टार्टिंग में या प्रारंभिक जीवन के बारे में है, लेकिन जैसे जैसे हम लोग बढ़ते जाएंगे आपको करंट से अपडेट मिलेंगे, गुप्तकालीन से अपडेट मिलेंगे, जो भी आपका यूपी से सब आपको मिलता चला जाएगा। और यूपी का क्राइटेरिया बहुत ही लंबा है, याद रखिएगा, एक सब्जेक्ट आपका कम पड़ जाता है, क्योंकि अगर देखा जाए इतिहास में तो इतिहास आपके जो पूरा पाषाण काल से स्टार्ट होती है और आपके दस सौ तक तो मतलब एक हज़ार ईस्वी तक आपके उत्तर प्रदेश के बारे में पूरी इतिहास रहती है। तो आपको इतिहास तो पढ़ना पड़ेगा, वो आपकी यूपी स्पेशल हो या आपकी इतिहास हो, ठीक है ना।
तो यहाँ पर आपका लास्ट क्वेश्चन कह रहा है, प्राचीन श्रावस्ती नगर विनाश की किस आकृति का था? और 71 का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है कमेंट करके, ठीक है ना? और वीडियो अच्छा आया तो वीडियो लाइक भी करिए, हमने प्लेलिस्ट बना दिया है जहां पर छियालीस पार्ट हैं, चैप्टर वाइज बने हुए हैं और आप लोग वहां भी मेहनत कर सकते हैं। हाल ही में देखा जाए कि ये वीडियो हम अपलोड कर रहे हैं आपको बताने के लिए कि पिछले वीडियो जो हमने आपको चार मंथ पहले से ही आपको तैयारी करा रहे थे, बहुत ही वीडियो बना दिए हैं। 106 वीडियो आपके Mandiparishad के हमारे इस चैनल पर पड़े हुए हैं, ठीक है ना? तो आप धीरे धीरे देखते जाइए, प्लेलिस्ट बना दी गई है। कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई कैसे कर सकते हो जो ऑलरेडी आप लोगों ने पढ़ लिया है, बस उसका रिवीजन ही तो मारना है, ठीक है ना फ्रेंड्स? हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।